Hello friend, this is Anil Lodhi. आप सभी दोस्तों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं इस समय का सबसे ट्रेंडी टॉपिक ग्रामर का और इंग्लिश का स्पोकन सेंटेंस। हर कोई इस समय में इंग्लिश बोलना सीखना चाहता है, इंग्लिश के सेंटेंसेस यूज़ करना चाहता है, लेकिन बोल वही पाएगा जिसके पास इंग्लिश के अच्छे अच्छे सेंटेंस का कंपाइलेशन होगा, मतलब जिसको इंग्लिश के स्पोकन सेंटेंस आते होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम कॉमन टेन जो सेंटेंस के बारे में बात करने वाले हैं जो हर कोई बोलता है और स्पोकन इंग्लिश में उनका हम यूज़ करते हैं। चलिए करते हैं इस वीडियो की शुरुआत without doing further delay. Let's get start this video. तो you can see on a heading daily spoken sentences, आम बोलचाल में जाने वाले वाले वाक्य। पहला सेंटेंस आपके सामने है नो प्रॉब्लम इट्स हैपन। कहाँ बोलते हैं हम नो प्रॉब्लम इट्स हैपन? जैसे आपने देखा होगा कि कभी जब हम बच्चे, जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो हर बार पंद्रह अगस्त या छब्बीस जनवरी भी डांस तो करती हैं लड़कियां, लेकिन कभी हमारा ही मन करता है कि हम भी डांस कर ले, तो लड़कों ने सोचा कि डांस करते हैं और वो जैसे ही स्टेज पर जाते हैं डांस करने के लिए तो सामने जनता देख कर घबरा जाते हैं, तो वहाँ हम डांस भूल जाते हैं। तो बार जब हम डिप्रेस होते हैं, सैड होते हैं, तो नीचे उतरते हैं तो टीचर क्या कहता है, नो प्रॉब्लम इट्स हैपन, मतलब कोई बात नहीं, होता है, सबके साथ होता है। Second sentence, how dare you. Uh, suppose uh, someone is enter your room and stole some things from uh, your uh, room without your permission. So you can say that person, uh, how dare you. यदि कोई व्यक्ति आपके कमरे में जाकर आपकी बिना परमिशन के कोई आपकी वस्तु उठा लेता है तो आप उसको बोलोगे तुम्हारी इतनी हिम्मत, हाउ डेयर यू. दूसरा, यदि कोई व्यक्ति आपको उंगली दिखा के बात कर रहा है तो आप उससे बोल सकते हो डोंट शो मी फिंगर, उंगली मत दिखाओ, मुझे उंगली मत दिखाओ। चौथा है, बहुत कॉमन सेंटेंस है, आपने देखा होगा जब कोई किसी से पूछता है कि भाई क्या चल रहा है तो उसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, व्हाट्स गोइंग ऑन ब्रो, क्या चल रहा है। पांचवा है सेम ऑन यू। जब आप अपनी उम्र के हिसाब से या फिर कोई आप अपने एक्ट से ऐसा काम करते हैं जिससे आपको शर्मिंदगी झेलनी पड़े, सेमलेसनेस, असेम्ड होना पड़े, तो एम्बेरस होना पड़े, तो वहाँ हम बोलते हैं सेम ऑन यू। तुम्हें अपने आप पर शर्म आनी चाहिए, shame on you. As you like, जैसे आपको कोई चॉइस देता है कि भाई आप क्या करना चाहोगे, ये, ये करना चाहोगे वो कर, तो आप सामने वाला बोलता है एज यू लाइक, भाई तुम्हें जैसा अच्छा लगे, जैसी आपकी मर्जी। छठवां सेंटेंस। सेवेंथ है माइंड योर बिजनेस। मान लो आप किसी वर्क पर सीरियस काम कर रहे हो, सीरियस काम कर रहे हो और कोई व्यक्ति आपको आके डिस्टर्ब करने लगे तो आप उससे क्या बोलोगे, भाई माइंड योर बिजनेस, अपना काम करो, डोंट डिस्टर्ब मी, कृपया मुझे परेशान मत करो। आठवां है I am on the way. चलो एक सिचुएशन अज्यूम करते हैं, मान लीजिए आप स्कॉर्पियो चला रहे हो, स्कॉर्पियो आप चला रहे हो और आपके दोस्त का फ़ोन आता है तो आप क्या बोलोगे, दोस्त बोलेगा वेयर आर यू, तो हम बोलेंगे I am on the way, मतलब मैं रास्ते में हूँ। यदि सामने वाला पूछ रहा है वेयर आर यू, आप कहाँ हो, तो अपन बोलेंगे I am on the way, मतलब मैं रास्ते में हूँ अभी।
Nice to meet you, ninth वाला सेंटेंस है नाइस टू मीट यू। आप किसी व्यक्ति से मिलते हैं और आपको उससे मिलकर अच्छा लगता है तो आप उससे क्या बोल सकते हैं? नाइस टू मीट यू, आपसे मिलकर अच्छा लगा। लास्ट वाला सेंटेंस है सी यू अगेन। हमारी जब किसी से बात कंप्लीट होती है तो हम बोलते हैं चलो भाई सी यू अगेन, कल मिलते हैं। तो सी यू अगेन मतलब होता है फिर मिलेंगे या कल मिलते हैं। ये कुछ कॉमन सेंटेंसेस हैं जो आपके सामने मैंने आपको समझाए। For example, no problem, it's happen, how dare you, don't show me finger, what's is what is going on, shame on you, as you like, mind your business, I am on the way, nice to meet you and see you again. यदि ये सेंटेंस आपको समझ में आए या हमारी वीडियो आपको समझ में आती है, पसंद आती है, तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दूसरे दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, रुकिए, यदि आपको और ऐसे ही सेंटेंस की वीडियो चाहिए है तो हमारी इस वीडियो में कमेंट करें, that's we can take a new part to you. Thanks for watching my channel.